गेहों की कीमतों में भारी उच्छा ला सकता है बाजार में इस समय गेहों के भाव को लेकर उतल पुतल का दोर चारी है इससे गेहों की कीमत बढ़ने के आसार नजर आ रहे हैं तरसल यूज उक्रेइन यूद के तुरान शुरू हुई गेहों की विदेशों में मांग की सपलाई अभी तक पूरी नहीं हो पाई मांग की अधिक्ता के कारण गेहों की बाजार में अच्छी पकड बनी हुई है और गेहों के भाव में तेजी देखी जा रही है यदि बाजार जानकारों की माने तो अभी इसके भाव में आगे और उचाल आ सकता है तरसल आने वाले समय में गेहों का भाव तीन हजार रुपे तक का आंकड़ा भीचू सकता है इससे यह खबर उन किसानों के लिए अच्छी है जिनोंने इस पार अपने खेतों में गेहों की वौई की है यदि गेहों में इसी तरह तेजी जारी रही तो किसानों को आने वाले समय में गेहों के अच्छे भाव मिलने की उमीद है वहीं मीडिया रिपोर्ट की माने तो गेहों के भाव में 40-50 रुपे करके तेजी बढ़ेगी गेहों अपनी तेजी की चार्ट चलेगा और मिल क्वालिटी 3000 रुपे का आंकड़ा बहुत जल चूँ सकता है आने वाले समय में नया गेहों भी तेजी के भाव से बाजार में आने की उमीद की जा रही है और उसकी मंदी की उमीद काफी कम है अभी से बड़े वेयर हाउस MNC कंपनी बुक करने लगी है और दूसरी तरफ FCI के गुदाम में स्टोक का काम अदानी जैसी बड़ी कमपनी ने अपने हाथ में लिया है ऐसे में बाजार स्टोकिस भी अपने लेवर पर त्यार है माना जा रहा है कि आने वाले साल 2023 गेहों के व्यपार के लिए होट फेवरेट रहेगा तरसल गेहों के भाव में तेजी का दोर बना हुआ है गेहों के इस बार जो भाव एक बार उपर चड़े तो नीचे नहीं आए गेहों को लेकर अभी बाजार में उतल पुतल की स्थिती है तेश की परमुक मंडियों में येहू की कीमतों में फिलाल उचार देखने को मिल रहा है और भाव 2000 से लेकर 21 रुपे तक उपर में देखने को मिल रहे हैं वही नीचे के भाव की बात की जाए तो 18 सो तक नीचे भाव देखने को मिल रहा है विरो रिपोर्ट माकी टाइम्स टीवी